Hello and welcome everyone. आज हम डिस्कस करेंगे मैनेजमेंट ऑफ beneficial insect के नेक्स्ट टॉपिक के बारे में डिस्कशन, जो कि है role of pollinators, weed killers and scavengers. सबसे पहले हमें जानना होगा कि Pollinators, Weed killers या Scavengers होते क्या हैं। यानी कि ऐसे इंसेक्ट जो कि पोलिनेशन में हेल्प करते हैं उन्हें हम बोलेंगे Pollinators। ऐसे इंसेक्ट जो कि वीड्स को किल करते हैं उन्हें हम बोलेंगे Weed killers। और Scavengers जो हैं, जो डेड ऑर्गेनिक मटेरियल है उसको डिकेइंग करने का काम करते हैं, उनको हम बोलते हैं Scavengers। या फिर किसी भी जो ऑर्गेनिक सब्सटेंस या ऑर्गेनिक मटेरियल पड़ा है सोइल की सरफेस पर, उसकी डिकेइंग करने का जो काम करते हैं उसे हम बोलते हैं स्केवेंजर। सबसे पहले हम देखते हैं रोल ऑफ Pollinators। अगर हम इंसेक्ट का बेनिफिशियल एस्पेक्ट से इम्पोर्टेंस देखें तो Pollinators का एक बहुत ही बड़ा रोल है। पोलिनेशन होता क्या है? एक फ्लावर के एंथर से पॉलन्स का ट्रांसमिशन होना दूसरे फ्लावर की स्टिग्मा पर, इस प्रोसेस को हम बोलते हैं पोलिनेशन। और पोलिनेशन की जो प्रोसेस है वो क्रॉस पॉलिनेटेड क्रॉप्स में देखने को मिलती है, जहां पर एक फ्लावर के पॉलन्स को दूसरे फ्लावर के स्टिग्मा के ऊपर ट्रांसफ़र किया जाता है। और ये जो ट्रांसफ़र की जो प्रोसेस है ये इंसेक्ट्स के द्वारा होती है। बाकी ये अदर अलग-अलग मेथड्स के द्वारा भी हो सकती है, लाइक कभी-कभी ये एयर के द्वारा या फिर हम बोल सकते हैं विंड के द्वारा, पानी के द्वारा, इन सब मेथड के द्वारा भी देखी जाती है। लेकिन Pollinators का रोल जो है पोलिनेशन में वो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। जिसमें भी सबसे ज़्यादा अगर हम बात करें तो हम हनी बीज के द्वारा होने वाले पोलिनेशन की बात करते हैं, जिनमें कि जिसे कि मेलिटोफिली बोला जाता है। किसी भी पर्टिकुलर टाइप के इंसेक्ट से होने वाले पोलिनेशन को एक पर्टिकुलर टर्म दी जाती है जिससे कि उसी से आइडेंटिफाई किया जा सके कि ये पोलिनेशन किन से हो रहा है। सपोज हनी बीज से होने वाले पोलिनेशन को हम बोलते हैं मेलिटोफिली। सिरफिड या फिर बॉम्बिफ्लाइड फ्लाइज के कारण होने वाले पोलिनेशन को हम बोलते हैं मायोफिली। इनमें जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो बीज से होने वाला पोलिनेशन है। इसके अलावा आप बिटल से होने वाले पोलिनेशन को भी याद रख सकते हैं। डायरेक्ट एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है मेलिटोफिली क्या है, या फिर अगर पोलिनेशन हनी बीज के द्वारा हो रहा है तो फिर उसको क्या टर्म देते हैं। Honey bees as a pollinator, तो हनी बीज की जितनी भी स्पीसीज़ हैं जो हमने लास्ट प्रीवियस वीडियो लेक्चर में डिस्कस किया था, चार जो बी स्पीसीज़ हैं वो सारी की सारी पोलिनेशन में हेल्प करती हैं। और अगर हम बोलें कि हम हनी बीज की रियरिंग क्यों करते हैं, हनी प्रोडक्शन के लिए, लेकिन हनी प्रोडक्शन को अगर छोड़ दिया जाए तो हनी प्रोडक्शन के महत्व से भी 15 से 20 गुना ज़्यादा महत्व है हनी बीज से होने वाले पोलिनेशन का, क्योंकि ये डिफरेंट डिफरेंट क्रॉप्स में यील्ड को इंक्रीज कर देता है। अगर हम परसेंट यील्ड इंक्रीज की बात करें तो मस्टर्ड में हनी बीज के द्वारा 43% इंक्रीमेंट देखने को मिलता है यील्ड में, क्योंकि जितना ज़्यादा क्रॉस पॉलिनेशन होगा हमारी यील्ड उतनी ही ज़्यादा आएगी। और मस्टर्ड की जो क्रॉप है उसमें हनी बीज के द्वारा पॉलिनेशन करवा के 43% तक यील्ड इंक्रीमेंट देखने को मिलता है। नेक्स्ट है सनफ्लावर। सनफ्लावर में लगभग 32 टू 48% यील्ड में इंक्रीमेंट देखने को मिलता है बाई बी पॉलिनेशन। इसके अलावा आपको ध्यान रखना है cotton, lucerne, onion, apple, cardamom जैसी क्रॉप्स में भी हनी बी से पॉलिनेशन देखने को मिलता है। नेक्स्ट आती है होवर फ्लाइज, सैरिफस स्पीसीज। ये ब्राइट कलर फ्लाइज होती हैं जो कि अलग-अलग क्रॉप्स जैसे कैरेट, कॉटन, पल्सेस में, अ, क्रॉस पॉलिनेशन करवाने का काम करती हैं या Pollinators के रूप में वर्क करती है। नेक्स्ट आती है कारपेंटर बी। ये भी इसी तरीके से डार्क ब्लूइश बी होती है जिसकी हेयरी बॉडी होती है। नेक्स्ट सबसे इंपॉर्टेंट है फिग वास्प। फिग वास्प क्या है? फिग में पॉलिनेशन करने का काम करता है। और यहाँ पर इंटरेस्टिंग थिंग ये है कि फिग की जो, अ, प्लांट है उसमें पॉलिनेशन ओनली फिग वास्प के द्वारा ही होता है। यहाँ पर फिग वास्प को छोड़कर कोई अदर मोड ऑफ पॉलिनेशन नहीं है। इसीलिए आप समझ सकते हैं कि फिग की क्रॉप के लिए फिग वास्प का होना कितना ज़रूरी है। अगर हम बात करें तो दो टाइप के फिग होते हैं, फर्स्ट कैप्री फिग और सेकंड सिमरेना फिग। कैप्री फिग जो है वो वाइल्ड टाइप का फिग है जो कि एडिबल नहीं है, जबकि सिमरना फिग जो है वो फिग, एडिबल फिग है। नेक्स्ट है ऑयल पाम पॉलिनेटिंग वीविल, जो ऑयल पाम को पॉलिनेट करते हैं। तो इसकी वजह से ऑयल पाम के बंच में 35% वेट में इंक्रीमेंट देखने को मिलता है और लगभग 20% ऑयल कंटेंट में इंक्रीमेंट देखने को मिलता है। इसके अलावा बहुत सारे butterflies, moths, ants, flies, beetles, bees, ये सारी, अ, जो Insects हैं ये भी पॉलिनेशन में हेल्प कराते हैं। हमारी सेकंड कैटेगरी आती है Insects की, Weed killers. ऐसे इंसेक्ट जो कि वीड को कंट्रोल करने में हेल्प करते हैं, उनके ऊपर फीड करके उन्हें हम बोलते हैं Weed killers. आपको पता है कि बहुत सारे वीड्स ने आजकल तहलका मचा रखा है। बहुत सारे वीड्स एक इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से डैमेजिंग है। बहुत सारे ऐसे वीड हैं कि आज के प्रेजेंट सिनेरियो में अगर देखा जाए तो आप जहाँ नज़र मारकर देखेंगे वहाँ आपको वो वीड्स दिखाई देंगे। इसके ऑप-, इसके एग्जाम्पल्स हैं लाइक ओपनशिया, लेंटाना जो कैम, लेंटाना कैमरा है। इसके अलावा जो पार्थेनियम वीड है, आपने देखा होगा वो किस तरीके से ओवरग्रोथ कर रहा है। इसके अलावा अगर हम पानी की बात करें तो पानी वाले रास्तों को भी बहुत सारे वीड्स जो हैं वो अफेक्ट करते हैं और उनके जो ग्रोथ है या पानी के मूवमेंट को रोक देते हैं।
पानी से जो रास्ते जाते हैं उनको रोक देते हैं, जिसका सबसे बेटर एग्जाम्पल है वाटर हायासिंथ। वाटर हायासिंथ के बारे में आपने सभी ने सुना होगा, इसके बारे में हम आगे डिस्कस करेंगे। तो कितना सही होगा कि अगर किसी किन्हीं वीड्स को Insects की हेल्प से कंट्रोल किया जाए तो एनवायरमेंटल फ्रेंडली भी रहेगा, हमारे एनवायरनमेंट को भी कोई हार्म नहीं होगा केमिकल्स वगैरह का स्प्रे करने के लिए। और बहुत सारे तो ऐसे वीड्स हैं जिनके लिए अभी तक कोई केमिकल बना ही नहीं है। अगर हम बोले तो पार्थेनियम जो है उसको कंट्रोल करना अभी तक संभव ही नहीं हो पाया है किसी पर्टिकुलर केमिकल की हेल्प से। तो इसमें सबसे पहला एग्जाम्पल है डेक्टाइलियोपस टोमेंटोसस। ये ओपनशिया को कंट्रोल करने में हेल्प करता है। इस Insects का इंट्रोडक्शन इंडिया में 1925 में हुआ था। इसके अलावा और भी बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं, लाइक अरिस्टोटले बटरफ्लाई है जो कि जिसका साइंटिफिक नेम है पेपिलियो अरिस्टोटली, ये अरिस्टालोजिया वीड के ऊपर फीड करती है। इसके अलावा कैओट्रोपिस बटरफ्लाई है, एक ही ग्रास होपर्स है। बट सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपको ओपनशिया को ध्यान में, डेक्टाइलोपस टोमेंटस जो है, जो कि ओपनशिया को कंट्रोल करता है, इसको ध्यान में रखना है। सेकेंड इंपॉर्टेंट है वाटर हायासिंथ वीविल, नियोचेटिना इकाई कोर्नी जो है, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि वाटर हायासिंथ वीविल को ये मैनेज करता है और कंट्रोल करने में हेल्प करता है। इसके अलावा नेक्स्ट अनदर इंपॉर्टेंट एग्जांपल है parthenium weed killer. Parthenium weed killer आप सब जानते हैं जाइगोग्रामा बाइकोलोराटा, जो कि कोलियोप्टेरा से बिलोंग करता है। इसके अडल्ट्स और ग्रब्स जो हैं वो पार्थेनियम की लीव्स और फ्लावर्स पे फीड करते हैं और दो बीटल्स मिलकर एक प्लांट को लगभग 45 दिन के अंदर डिस्ट्रॉय कर सकती हैं। इसके बाद आते हैं Scavengers. Scavengers क्या होंगे? ऐसे Insects जो कि डेड या डिकेइंग प्लांट और एनिमल मैटर के ऊपर फीड करते हैं और उसके डिकेइंग करते हैं। ये डिकम्पोजिंग मटेरियल को रिमूव कर देते हैं, जिससे हेल्थ हजार्ड जो हैं वो काफ़ी मात्रा तक कम हो जाते हैं। इसके अलावा कॉम्प्लेक्स मटेरियल को सिंपल सब्सटेंसेस में चेंज कर देते हैं। ये सारा था हमारे टॉपिक के बारे में। अब हमें समझना चाहिए कि इसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें किस पे फोकस करनी है। अगर आपके एग्जाम में लॉन्ग क्वेश्चन या फिर short question theoretical type of exam में अगर पूछा जाएगा तो डायरेक्ट पूछा जाएगा कि Weed killers के इंपॉर्टेंस बताओ, तो उसमें आपको पर्टिकुलर जो Insects हैं उनके नाम उनके साइंटिफिक नेम के साथ में ध्यान रखने होंगे। जैसे आप लिख सकते हो ऑयल पाम पॉलिनेटिंग वीविल है या फिर वाटर हायासिंथ वीविल है, इन सब के साइंटिफिक नेम के साथ में आप इनके जो फंक्शंस हैं वो लिख सकते हो। उसके अलावा Pollinators हैं तो हनी बीज कितना ज़्यादा इफेक्टिव है और कितनी यील्ड में इंक्रीमेंट करती है डिफरेंट क्रॉप में, तो आप एक से दो क्रॉप के एग्जाम्पल्स को उनकी यील्ड में इंक्रीमेंट के साथ में ध्यान रख सकते हो। इसी के साथ जैसे फिग वास्प है तो फिग वास्प किस तरीके से पॉलिनेट होता है और फिग वास्प जो फिग है वो ओनली पॉलिनेट हो सकता है सिर्फ फिग वास्प से, तो ये इंपॉर्टेंट टाइप की जो चीज़ें बन जाती हैं इनको आपको ध्यान में रखना है।
इसके साथ ही पॉलिनेशन से रिलेटेड जो टर्मिनोलॉजीज हैं उन्हें आपको ध्यान में रखना है, जैसे मेलिटोफिली किसे बोलेंगे, कैंथ्रोफिली किसे बोलेंगे, मायोफिली, स्फिगोफिली, साइकोफिली एंड फेलियोफिली किसको बोलेंगे, किस तरीके के आ, किस इंसेक्ट से होने वाले पॉलिनेशन को पर्टिकुलर ये टर्म्स दी जाती हैं।